भागलपुर के राजद के पूर्व जिलाध्यक्ष, वर्तमान में सचिव और तेजस्वी यादव के बेहद करीबी तिरुपति यादव कल भागलपुर के भूतनाथ मंदिर पहुंचते हैं। उस मंदिर में पहुंचने के बाद वो महिलाओं को अश्लील नजरों से देखने लगते हैं। उसके बाद उन पे टिप्पणियां कसने लगते हैं, अश्लील हरकत भी करते हैं, जिसके बाद उस मंदिर में आरजेडी के नेता की जम के पिटाई हो जाती है। महिलाओं ने उस आरजेडी के नेता को, जिनका नाम तिरुपति यादव है, उनको एक चौ चौबूतरे पर बैठाती हैं और जम के पिटाई करने लगती हैं। महिलाओं से पिटते हुए देख और भी लोग वहां पर मौजूद हो जाते हैं। वो जब मामला समझते हैं तो वो लोग भी आरजेडी के इस नेता की जम के कुटाई करते हैं। अब देखिए, ये मामला जो है काफ़ी हाईलाइटेड हो चुका है। भागलपुर में इस मामले की खूब चर्चा हो रही है। साथ ही साथ बिहार भर के तमाम लोग इस बारे में खूब चर्चा कर रहे हैं कि आरजेडी के नेता जो हैं इस तरीके की गंदी हरकत कर कैसे सकते हैं। चलिए इस मामले को थोड़ा विस्तार से जान लेते हैं। आपको बताएं कि भागलपुर में राजद नेता पर महिला ने मंदिर में अश्लील हरकत करने का आरोप लगाया और जम के पिटाई कर दी। आरोपी नेता की पहचान प्रदेश सचिव और पूर्व जिलाध्यक्ष तिरुपति नाथ यादव के रूप में हुई है। अश्लील हरकत करने के आरोप में महिला ने कॉलर पकड़कर नेताजी की जम की पिटाई कर दी। अब इसका वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल भी हो रहा है। आप फोटो में देखिए, महिला तिरुपति यादव का कॉलर पकड़ते हुए दिख रही है। घटना जो है कल कल की है। सुबह छोटी साहेबगंज के ओपी थाना स्थित भूतनाथ मंदिर में जब राजद नेता पहुंचते हैं तो वो अश्लील हरकत करने लगते हैं। मामले में राजद के मुख्य प्रदेश प्रवक्ता शक्ति यादव ने कहा कि हम इसकी तहकीकात करेंगे और साक्ष्य के साथ कोई आरोप सामने आएगा तो पार्टी अपने कर्तव्य से नहीं चुकेगी। पीड़िता के कहना है कि जब मैं पूजा कर रही थी तो राजद नेता ने गाली दे दी। उसके बाद जब मैंने इसका विरोध किया, पीड़िता के आरोप है कि मंदिर के पुजारी राहुल भी आरोप लगाए हैं। महिला का कहना है कि पुजारी और राजद नेता दोनों ने मिलकर महिलाओं पर गंदे कमेंट किया है। पीड़िता ने कहा कि राजद नेता को पद से हटाया जाना चाहिए, वो पद के लायक नहीं है। आप देखिए, वीडियो एक वायरल हो रहा है, उस वीडियो को हम नहीं चला सकते हैं क्योंकि यूट्यूब का कुछ रिस्ट्रिक्शन होता है, जिस वजह से वीडियो हम आप तक नहीं पहुंचा सकते हैं। लेकिन स्क्रीनशॉट के माध्यम से, फोटो के माध्यम से आप ये पूरा मामला जो है वो आप अपने स्क्रीन पे इस वक्त देख रहे होंगे।
इसके बाद पीड़ित महिला ने राजद नेता को मंदिर में ही पकड़ा और जमकर क्लास लगाई और जमकर पीटा भी। महिला ने राजद नेता को थप्पड़ भी जड़े। महिला के परिजन भी राजद नेता तिरुपति नाथ यादव का कॉलर पकड़ा। घटना का जो वीडियो सामने आया है, उसमें राजद नेता अपनी सफाई में बातें रख रहे हैं। वो खुद को महिला से बचाते दिख रहे हैं और अपने ऊपर लगे आरोपों को बेबुनियाद बता रहे हैं। तो ये स्थिति है इस वक्त भागलपुर में एक राजद नेता के द्वारा महिला पर अभद्र टिप्पणी, छेड़छाड़, गाली गलौज तमाम आरोप लगे हैं। बहरहाल जो राजद के प्रदेश प्रवक्ता हैं, उन्होंने कहा है कि इस मामले की तहकीकात हम करा रहे हैं। जो भी मामला होगा, जो भी साक्ष्य के साथ अगर मामला सही पाया गया तो हम उनको पद से बर्खास्त करेंगे। बहरहाल पद से बर्खास्त करते हैं या फिर नहीं करते हैं या फिर तिरुपति यादव बच जाते हैं, इस पर भी लगातार हम वीडियो करते रहेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए हमारे चैनल The Bihar Top. धन्यवाद।